हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप सभी लोग का वेलकम है हमारे और आपके यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, अगर दोस्तों आप सभी लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, यानी कि दोस्तों एक csc vle हो, तो दोस्तों आप सभी लोग के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों csc के द्वारा ऑल ओवर इंडिया में जितने भी सारे सिटीजन हैं या जितने भी सारे बच्चे हैं या जितने भी सारे महिलाएं हैं, सभी लोगों का survey स्टार्ट हो चुका है, जिसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप सभी लोग को डिजिटल सेवा पोर्टल में उनको survey करना है। survey के अकॉर्डिंग काफ़ी सारे योजनाएं आ जाएंगी, उस योजनाओं में आप सभी लोग को इनरोल करना है, जिसमें कि दोस्तों आप लोग को एक अच्छा खासा कमीशन भी देखने को मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों ये जो survey है भारत में सभी लोगों का होगा, क्योंकि दोस्तों इसी survey के अकॉर्डिंग किसी भी व्यक्ति को अगर आवास योजना पाना है तो इसी survey के अकॉर्डिंग होगा। अगर किसी को घर में शौचालय बनवाना है तो इसी survey के अकॉर्डिंग होगा। अगर किसी महिलाओं को किसी योजना का लाभ लेना है तो इसी survey के अकॉर्डिंग आप सब लोग आवेदन कर पाओगे। सारे फैसिलिटीज़ द्वारा survey के अकॉर्डिंग किया जाएगा एंड ये survey दोस्तों कॉमन सर्विस सेंटर संचालक वाले कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक कंप्लीट डिटेल्स बताने वाला हूं कि किस प्रकार से इस survey में आप सभी लोगों को काम करना है। तो चलिए दोस्तों इस कमाल के वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं।
सबसे पहला नंबर दोस्तों आप सभी लोग को अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पे आना होगा। डिजिटल सेवा पोर्टल पे आने के बाद यहाँ पे आप सभी लोग को ऑप्शन मिल जाएगा easy G O V and view product के ऑप्शन पे आप सभी लोग क्लिक करोगे। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों ने मेरे प्रीवियस वीडियोस में देखा होगा कि मैंने लाभार्थी पोर्टल के बारे में काफ़ी सारे डिटेल्स आप लोगों को डेडिकेट वीडियो में बताया हुआ है। तो लाभार्थी पोर्टल को जो शुरुआत की गई थी csc के द्वारा और गवर्नमेंट के द्वारा, ये survey के अकॉर्डिंग ही की गई थी। इस पोर्टल में आप सभी लोग भारत के जितने भी व्यक्ति हैं सभी व्यक्तियों का survey कर सकते हो एंड survey के अकॉर्डिंग उन लोगों को योजनाओं का लाभ दे सकते हो। तो आप सभी लोग को एक अच्छा खासा कमीशन भी रखा गया है। तो जिसके लिए लाभार्थी पोर्टल पर आओगे, ऑप्शन दिया गया है डिजिटल सेवा कनेक्ट, आप एक बार इस पर क्लिक कर दोगे। अगर दोस्तों आप सभी लोग का डिजिटल सेवा कनेक्ट नहीं हो रहा है तो बेसिकली दोस्तों मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेट वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आप सभी लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद न्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे स्कीम्स दिए गए हैं। इंडिया में जितने भी सारे स्कीम्स हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट की, जैसे कि फिशर्स की अलग हो गई, एग्रीकल्चर, हेल्थ एंड मेडिसिन, साथ ही साथ small and business empowerment, education से रिलेटेड, सोशल सर्विस से रिलेटेड, पेंशन से रिलेटेड, हाउसिंग से रिलेटेड, ऐसे बहुत सारे सर्विस यहाँ पे दी गई है, स्कीम्स दी गई है, जिसमें कि दोस्तों आम जनता का आप सभी लोग survey के अकॉर्डिंग इस स्कीम्स में इनरोल कर सकते हो, जिसमें कि आप लोगों को एक अच्छा खासा कमीशन भी रखा गया है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आप सभी लोग को समझाता हूँ। अगर दोस्तों कोई भी व्यक्ति आप सभी लोग के कॉमन सर्विस सेंटर पे आता है कि मुझे स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत मेरे घर में शौचालय नहीं है, मुझे शौचालय की सख्त ज़रूरत है, तो सबसे पहले आप सभी लोग लाभार्थी पोर्टल पे आओगे। आने के बाद यहाँ पे हाउसिंग के ऑप्शन पे आओगे तो ऑप्शन दिया गया है स्वच्छ भारत मिशन का, तो आप सभी लोग को सबसे पहले नो मोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
उस व्यक्ति को इंश्योर कर देना है कि जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे दी गई है, फॉर एग्जांपल उन लोगों के पास आधार कार्ड होना चाहिए, उन लोगों के पास अपना एक राशन कार्ड होना चाहिए एंड एक सेविंग बैंक अकाउंट होना चाहिए। अगर दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट उस व्यक्ति के पास है तो निश्चिंत ही आप सभी लोग उनका स्वच्छ भारत मिशन के अंदर इनरोल कर सकते हो एंड बहुत ही जल्द उन लोगों के अकाउंट में बारह हज़ार रुपये गवर्नमेंट के थ्रू डीबीटी के माध्यम से सेंड किए जाएंगे, जिससे कि वो अपना एक शौचालय को इनरोल कर पाएंगे। अब आवेदन किस प्रकार से करना है चलिए वो भी मैं बता देता हूँ। स्वच्छ भारत मिशन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना। यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे जिसमें कि मेल, फीमेल या ट्रांसजेंडर, वो जिस भी कैटेगरी से है आप लोगों को उनका सर्वे करना है। फॉर एग्जांपल कोई फीमेल आती है आपके पास, फीमेल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। अब उनकी एज कितनी है वो आप सभी लोग को उनसे पूछनी है और उस एज को यहाँ पे आप सभी लोग को उनका सिलेक्शन कर देना है। फॉर एग्जांपल मैं अडल्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। अर्बन या रूरल से बिलोंग करते हैं तो फॉर एग्जांपल मैं रूरल चूज कर देता हूँ। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है do you have any toilet at your home, यानी कि उनके पास कोई टॉयलेट है या नहीं है, तो मैं नो के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। अब कस्टमर का यहाँ पे आप सभी लोग को उनका मोबाइल नंबर डालना है, रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है कि क्या वो इस बेनिफिट के तौर पे अवेयर है, तो आप सभी लोग अपने कैटेगरीज के ऑप्शन पे चूज कर देना। अब यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हो कि अप्लाई का भी लिंक यहाँ पे जारी कर दिया गया है और यहाँ पे राशन कार्ड और आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी और बैंक पासबुक की ज़रूरत पड़ेगी। लिंक आप सभी लोग के सामने आ चुका है। अब आप सभी लोग को एक बार इस पर क्लिक कर देना है या इस लिंक को आप सभी लोग यहाँ से कॉपी कर लेना, फिर थ्री डॉट पे आना एंड इस लिंक को यहाँ पे आप सभी लोग पेस्ट करके इंटर डाल देना, ठीक है। यहाँ पे जैसे लिंक डाल दोगे तो यहाँ पे आप लोग उनके शौचालय के लिए आवेदन कर सकते हो, जिनके लिए उनके पास उनका मोबाइल नंबर होना चाहिए, उनका नेम यहाँ पे डालोगे, उनका जेंडर का सिलेक्शन करोगे, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अब दोस्तों कुछ इस टाइप से डैशबोर्ड आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों उन लोगों का मोबाइल नंबर डालना है, गेट ओटीपी करना है, उन लोगों के मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी को डालोगे, कैप्चर डालोगे एंड साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। यहाँ पे एक एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा जिसको दोस्तों आप सभी लोग को बहुत ही केयरफुली तरीके से फिल करना पड़ेगा, जिसमें कि दोस्तों स्टेट का नेम पूछा जाएगा, डिस्ट्रिक्ट का नेम, ब्लॉक का नेम, पंचायत का नेम यहाँ से सेलेक्ट करना है, विलेज का नेम। तो आप सभी लोग के आधार कार्ड में जो भी नेम है वो टाइप करोगे, आधार कार्ड का नंबर डालोगे, टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करोगे। आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर का लिंक होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा जिससे कि आधार कार्ड नंबर वेरीफाई किया जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को अपने फादर का नेम या हस्बैंड का नेम टाइप करना है, जेंडर का नेम को सिलेक्ट करना है, कैटेगरी चूज करनी है, मोबाइल नंबर डालनी है, ईमेल आईडी डालनी है, अपना पूरा एड्रेस डालना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बैंक अकाउंट का डिटेल्स देना होगा, जिस बैंक अकाउंट में आप सभी लोग का जो पैसा है डीबीटी के माध्यम से सेंड किया जाएगा, जिसके लिए दोस्तों आप अपना बैंक का आईएफएससी कोड डालोगे, बैंक का जो भी नेम है वो आ जाएगा ऑटोमेटिक, ब्रांच का नेम सेलेक्ट करोगे, ब्रांच का एड्रेस ऑटोमेटिक आ जाएगा, स्टेट ऑटोमेटिक आ जाएगा।
यहाँ पे आप सभी लोग को अपने अकाउंट का पूरा नंबर डालना होगा कंफर्म करने के लिए, और एक बार अकाउंट नंबर डालोगे। इसके बाद बैंक पासबुक को यहाँ पे आप सभी लोग अपलोड करोगे एंड अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सारे डिटेल्स सही होने के बाद आप सभी लोग का लगभग एक या डेढ़ महीने का प्रोसेस होता है। एक या डेढ़ महीने के अंदर आप सभी लोग के स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत आप सभी लोग का जो पैसा है वो आप लोग के बैंक अकाउंट में सेंड कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप सभी लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं तो आप सभी लोगों का सर्वे कर सकते हो। सर्वे के अकॉर्डिंग उन लोगों को स्कीम्स के अंतर्गत फायदे पहुंचा सकते हो और उसका आप सभी लोग को एक अच्छा खासा कमीशन भी देखने को मिलेगा। इस वीडियो में मैंने सारी जानकारी आप सभी लोग को स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताई है। अगर दोस्तों कुछ जानकारी छूट गई है या कोई नई स्कीम्स के बारे में आप सभी लोग को जानकारी जानना है तो आप वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो आप सभी लोग के बारे में बता दूंगा। मिलते हैं दोस्तों और एक ऐसे नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।